Hello friends, welcome to my channel Critical Analytical Shiv. आप सभी का प्यार और सपोर्ट मिल रहा है, इसके लिए आप सबका धन्यवाद। पेश है review House of Gaa Netflix. यह अभी Netflix पर प्रसारित हो रही है। यह एक नाइजीरियाई अफ्रीकन प्रोडक्शन है। फिल्म की कहानी अठारहवीं शताब्दी में ओयो साम्राज्य के बारे में है। कहानी एक बच्चे के नजरिए से बताई गई है। उसका पिता इस साम्राज्य का एक बड़ा ताकतवर इंसान है, किंतु बहुत ही भ्रष्ट और अत्याचारी व्यक्ति है। वह ताकत और सेना के बल पर साम्राज्य के मंत्रिमंडल का प्रधानमंत्री, मुख्य अधिकारी जैसा बन गया है और राजा और उसके परिवार को नियंत्रण में रखता है, अपने कंट्रोल में रखता है। अपने ताकत और भ्रष्टाचार के जरिए सब जगह उसने खुद के लोगों को नियुक्त कर लिया है। जब यह लड़का बड़ा होकर पढ़ने दूसरी जगह जाता है, तब वहां उसकी मुलाकात एक साधारण परिवार की लड़की से होती है और उसे प्यार हो जाता है, परंतु यह भ्रष्ट मंत्री को पसंद नहीं आता और वह लड़की को किडनैप करवा लेता है। अब यह लड़का क्या अपनी प्रेम कहानी पूरी कर पाएगा? क्या साम्राज्य के सबसे ताकतवर इंसान और अपने पिता के खिलाफ संघर्ष कर पाएगा, सफल हो पाएगा? यही इस कहानी का मूल मूल सारांश है। बात करें हमारे एक्सपीरियंस की तो यह एक ठीक ठाक रोमांस एक्शन फिल्म है, जिसमें कि आपको कैरेक्टर का रोमांस वाला एंगल थोड़ा कमजोर परंतु ठीक ठाक तरीके से दिखाया है। फिल्म का बहुत फोकस भ्रष्ट मंत्री और उसके तौर तरीकों पर, अत्याचार पर फोकस किया गया है, अपराध पर फोकस रखा गया है, साथ ही उसके लिए काम करने वाले जादूगरनी और अन्य लोगों के कैरेक्टर पर फोकस है। कहानी में सेकेंड हाफ में जो संघर्ष और अपने हीरो का लव एंगल और उसकी स्ट्रगल दिखाई गई है, वह ठीक ठाक लगती है। हमारे बॉलीवुड में जो नाइन्टी के दशक में लव स्टोरी फिल्म आई थी, वैसा फीलिंग आता है जब एक पावरफुल विलेन के खिलाफ प्यार पाने के लिए एक हीरो जमीन आसमान एक कर देता है और अंत में एक सेटिस्फाइंग एंडिंग, उसकी लव स्टोरी सफल होती है। वैसा ही कुछ प्लॉट एंगल यहाँ है, तो उसे हिसाब से कुछ बहुत नया नजर नहीं आता, परंतु फिल्म आपका ठीक ठाक मनोरंजन करने में सफल रहती है। सभी कलाकारों की एक्टिंग हमें ठीक ठाक नजर आई है। जो हीरो है उसकी एक्टिंग भी ठीक नजर आती है। हालांकि हीरो और फिल्म के बहुत से कलाकार बहुत मस्कुलर और बॉडी बिल्डर जैसे नजर आते हैं, तो लगता है कि क्या अठारहवीं शताब्दी में ऐसा संभव होगा। और बीच बीच में कुछ जगह कॉस्ट्यूम डिजाइन को अगर छोड़ दें और माना जाए कि शायद ऐसा ही होता होगा उसी जमाने में अफ्रीका में, तो यह फिल्म की कहानी आपका ठीक ठाक मनोरंजन करने में सफल रहती है। फिल्म की कहानी में, पटकथा में जो भी परिवर्तन, बदलाव, ट्विस्ट एंड टर्न दिखाए गए हैं, वे ठीक गति से आते हैं और आपका ठीक ठाक मनोरंजन करने में सफल रहते हैं। शुरू शुरू में कहानी थोड़ा स्लो लगती है, परंतु तकरीबन आधा घंटे के बाद लव स्टोरी और उसकी स्ट्रगल चालू हो जाती है, तो आपका ध्यान बना रहता है। दर्शक के तौर पर आप चाहते हो कि कहानी का ठीक ठाक अंत हो। ओवरऑल प्रोडक्शन डिजाइन, सिनेमेटोग्राफी बढ़िया नजर आता है। अठारहवीं सदी के अफ्रीका, उसी समय जो राजशाही में लोग कबीलों में रहते थे, बहुत अधिक विकास वहाँ नहीं था, डेवलपमेंट नहीं था, ग्रामीण समाज और परंपरा थी, उसे ठीक तरह से दिखाया है। उसे पर हम ज्यादा अधिक कमेंट नहीं कर सकते क्योंकि अफ्रीकन कल्चर और अठारहवीं शताब्दी के बारे में बहुत ज्यादा जानकारी उपलब्ध नहीं है। ओवरऑल यह फिल्म आपका ठीक ठाक मनोरंजन करने में सफल रहती है। आप इसे एक बार जरूर देख सकते हो। कुछ नया एक्सपीरियंस और अफ्रीका से निकलने वाले कंटेंट को समझने के नजरिए से भी इसे एक बार तो देखा ही जाना चाहिए। ऐसा कुछ जो आपको सरप्राइज करे या कुछ बहुत नया एहसास हो तो नहीं है, फिर भी एक बार आप इसे देख सकते हो।
हमारा यह review कैसा लगा कमेंट करके बताएं। आपने यह फिल्म सीरीज को देखा हो तो आपको कैसे लगा, आपके ओपिनियन नीचे कमेंट में लिखें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। दोस्तों अभी का हमारा टारगेट है एक लाख सब्सक्राइबर्स जोड़ने का और चैनल को वेरीफाई करने का, जिससे हम और अधिक मनोरंजक वीडियो आप तक पहुंचा सके। तो क्या आप इसमें हमारे साथ जुड़ेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे? मिलते हैं अगले वीडियो में। शुक्रिया, thank you, धन्यवाद।